इतिहास इस बात की गवाही देता है कि जब भी आमने सामने का युद्ध होता है तो दोनों पक्षों का भारी नुकसान होता है। 45 फीसदी तक सैनिक जीतने वाले पक्ष के भी मारे जाते हैं, अर्थव्यवस्था उनकी भी पूरी तरीके से चरमरा जाती है। मगर आज के समय में इस प्रकार के युद्ध होते नहीं है। आमने सामने की युद्ध की बात को तो आप छोड़ ही दीजिए। तौर तरीके बदल गए हैं सामने वाले के ऊपर कब्जा करने के, और उन तौर तरीकों के अंदर शामिल होते हैं कुछ चीजें। तो आज हम बात करने वाले हैं तीन मुद्दों की: जैविक हथियार, व्यापार का हथियार और सबसे ऊपर जल का हथियार। इन तीनों के तालमेल से किस प्रकार से एक देश पूरे के पूरे विश्व के ऊपर कब्जा करने की सोच रहा है, मगर अंत तक आते आते कुछ परिस्थितियां बदल गई हैं। उन परिस्थितियों के ऊपर भी आज मैं चर्चा करने वाला हूं। तो सबसे पहले आप ये खबर देखिए कि चीन के पैसे से कंबोडिया किस प्रकार से चीन के अंदर परिवर्तित होता जा रहा है। मगर इस छोटी सी बात के ऊपर निष्कर्ष मत निकालना, क्योंकि मुद्दा बहुत गहरा है। इस खबर में जिस जगह की बात की जा रही है, सिहानुकविल, वो एक स्ट्रेटेजिक पॉइंट है कंबोडिया का। इस मैप को देखकर आपको लगेगा कि चीन के लिए आखिर ये सिहानुकविल जो कंबोडिया की जगह है वो इतना स्ट्रेटेजिक पॉइंट क्यों लगता है, जबकि व्यापार का रास्ता तो सिंगापुर के पास में से होकर बाहर निकलता है। ऊपरी तौर से देखा जाए तो ये काफी कुछ सही है कि कंबोडिया के अंदर डायरेक्टली चाइना को कोई फायदा नहीं होने वाला, मगर अंदरूनी रूप से देखा जाए तो कंबोडिया के जरिए जो आसपास की दूसरी कंट्रीज हैं, यानी वियतनाम, लाओस, थाईलैंड और बर्मा, इन सभी कंट्रीज के ऊपर अगर आधिपत्य कर लिया जाए तो धीरे धीरे पूरी की पूरी South China Sea के ऊपर अधिकार किया जा सकता है। South China Sea एक ऐसी जगह है जहां से पूरे विश्व का पचपन फीसदी तक ट्रेड का रूट है, यानी कि वो जो जगह है बहुत ही स्ट्रेटेजिक है। वो अगर कब्जे में ले ली जाए तो ना सिर्फ ट्रेड के ऊपर किसको वहां से आने जाने की परमिशन देना है उसके ऊपर कंट्रोल किया जा सकता है, बल्कि उनके ऊपर टैरिफ भी लगाया जा सकता है। दूसरा, आप ये भी समझिए कि trade route के लिए अगर यहां से अगर होके घूम के और यहां से निकलना पड़े, और दूसरा ये हो सकता है कि सीधा यहां से कुछ ऐसा हो जाए कि डायरेक्टली यहां से जहाज निकल पाए, तो कितनी बड़ी बात होगी। हो सकता है ये बात बोलने में बड़ी आसान लगे और मैप के ऊपर दिखाने में भी बड़ी आसान लगे, मगर ये इतनी आसान बात है नहीं। स्विस कैनाल के पंद्रह किलोमीटर को बनाने में बहुत ज्यादा मेहनत लगी थी और यहां पर जो सबसे छोटा रास्ता है वो तकरीबन चालीस किलोमीटर से पैंतालीस किलोमीटर के बीच है। फिर भी क्या इस बात की कोई पॉसिबिलिटी है कि यहां से सीधा एक रास्ता बना दिया जाए और उस रास्ते के लिए यहां पे स्विस कैनाल जैसी कोई व्यवस्था कर दी जाए? तो स्विस कैनाल के मुकाबले में यह दूरी जरूर ज्यादा है, मगर समय अब बदल गया है। इस प्रकार की बातें लॉन्ग टर्म प्लान के अंदर हो सकता है किसी के शामिल हो, मगर क्या कंबोडिया अपनी कोई जगह चाइना को फ्री के अंदर इस प्रकार से दे देगा कि चाइना उसको नेवल बेस की तरीके से इस्तेमाल करे, उस पूरे एरिया को कब्जे में करे और उसके साथ ही के अंदर चीनी महत्वाकांक्षाओं का साथी बन जाए, या यह कह दीजिए कि चीन में ही क्यों ना शामिल हो जाए। तो इसके लिए आपको कंबोडिया के बारे में थोड़ा बहुत जानना बहुत जरूरी है और उसके अंदर उन दोनों हथियारों का इस्तेमाल किया गया है जिसको ट्रेड और जल कहते हैं। और ये जल ही वो शक्ति है जिसकी वजह से पाकिस्तान सारे दिन रोता रहता है, कश्मीर दे दो, कश्मीर दे दो। तो ये समझना इस समय बहुत जरूरी है कि चाइना ने किस प्रकार से कंबोडिया के ऊपर तकरीबन कब्जा कर लिया है। एक समय ऐसा भी था जब कंबोडिया के अंदर चाइना की तरीके से ही व्यवस्था थी और उस व्यवस्था को स्थापित करने में नब्बे प्रतिशत चाइना की तरफ से ही सहयोग था, 1975 से 79 तक वहाँ पर कम्युनिस्ट व्यवस्था के अंतर्गत कंबोडिया की एक चौथाई आबादी को मौत के घाट उतार दिया गया। उसके बाद में यहाँ के जो वर्तमान प्रधानमंत्री हैं, उनका वहाँ पर सत्ता में आना हुआ और कंबोडिया ने सबसे बड़ी तेज़ी से बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था का परिचय दिया। वो अर्थव्यवस्था किस प्रकार से बढ़ रही थी? वो दो तरीकों से बढ़ रही थी। पहला था टेक्सटाइल, दूसरा था टूरिज्म। ये दोनों के दोनों चीजें हैं, ये बिल्कुल जमीन पर आ गई और उसके अंदर सीधा या परोक्ष रूप से China का ही हाल रहा। टेक्सटाइल के अंदर China ने अफ्रीकी देशों में जाकर अपने नए नए कारखाने लगाए और छोटे से लेकर बड़ी तक सभी के सभी जो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज है उसके ऊपर चीन का कब्जा हो गया। यानी धीरे धीरे कंबोडिया की जो सबसे बड़ी जो अर्थव्यवस्था थी उसका एक फैक्टर हटा दिया गया। दूसरी बात आती है टूरिज्म की। उस टूरिज्म के अंदर 80 प्रतिशत से ज्यादा China ने पहले कब्जा किया। इन सब के खिलाफ कंबोडिया में कई सारे प्रदर्शन भी हुए, मगर समय के साथ में उन सभी प्रदर्शनों ने दम तोड़ दिया और कंबोडिया के अंदर भी China ने पूरी तरीके से अपने प्रकार की एक व्यवस्था को कायम करने में कामयाबी हासिल कर ली। जिस कम्युनिस्ट व्यवस्था को हटाकर कंबोडिया के हुन सेन प्रधानमंत्री बने थे, उसी कम्युनिस्ट व्यवस्था के अब वो सबसे बड़े सरोकारी हो गए हैं। तो इन सब के अंदर जल वाले हथियार का रोल आखिर कहाँ पर है, जरा जानिए इसको। इस मैप के अंदर आपको मेकोंग नदी दिखाई दे रही है जो China से शुरुआत होती है, मगर उसके ऊपर छह देश डिपेंडेंट हैं। इस डिपेंडेंसी के मायने इस प्रकार से हैं कि दो करोड़ से ज्यादा लोगों का सीधे तौर पर रोजगार इस नदी से जुड़ा हुआ है, जिसके ऊपर China अब डैम पर डैम बनाकर इसको रोकता जा रहा है। आदमी चाहे कितना ही गरीब हो जाए, अर्थव्यवस्था खराब हो जाए, अगर वो मछली पकड़ के या फिर खाना उगा के खा सकता है तो कम से कम वो जिंदा रह पाएगा, मगर अगर नदी ही खत्म हो जाए तो वो जिंदा कैसे रहेगा। तो यहाँ पर China ने आसपास के देशों को छोड़ा और सीधा कंबोडिया से संपर्क स्थापित किया कि ये नदी तो हम बंद करने वाले हैं, तो आपके लिए एक डैम बना देते हैं। बड़ी नदी अगर बंद हो जाती है तो भी जो छोटी नदियाँ, जो सहायक धाराएँ होती हैं, वो आकर एक देश को सर्वाइव कर सकती है। तो उस जो धारा है उनके ऊपर China ने कहा कि हम आपको डैम बना के देते हैं, इस डैम से आपके पूरे के पूरे देश को साठ फीसदी तक बिजली तो मिलेगी ही मिलेगी, साथ ही के अंदर जो आगे से आने वाला पानी है वो अगर बंद हो जाएगा तो आपको कम से कम समस्या नहीं होगी। तो यहाँ पर कंबोडिया को बहुत अच्छा लगा, उन्हें लगा क्यों ना आप हमें डैम बना के दे दो और साथ ही के अंदर हमारी बिजली की आपूर्ति भी आप पूरी कर दोगे, आपसे अच्छा तो कोई है ही नहीं। तो कंबोडिया का डैम China बना रहा है और उसकी इक्यावन प्रतिशत भागीदारी China की है। मतलब जानते हो इसका मतलब यह है कि जो ऊपर मेकोंग नदी आ रही है उसको तो वो बंद कर ही देंगे, साथ ही के अंदर यहाँ पर जो दूसरी नदी है उसको भी डैम से पानी से रोक देंगे और उसके ऊपर इक्यावन प्रतिशत भागीदारी China की रहेगी। इतने बड़े दिल वाले China की उदारता को देखते हुए कंबोडिया ने ना सिर्फ सिहानुकविल नाम की जो स्ट्रेटेजिक पॉइंट है वो चाइनीज इन्वेस्टर्स के लिए पूरी तरीके से खोल दी, बल्कि साथ ही South China Sea के ऊपर डोमिनेंस किस प्रकार से स्थापित होगा इसके रास्ते भी खोल दिए। अपने यहाँ से निकलने वाली नदी तो China ने रोक ही ली, साथ ही के अंदर कंबोडिया के अंदर जो उनकी खुद का जो पानी था उसके ऊपर भी डैम बना दिया। एक प्रकार से वो डैम, वो नदी, वो पानी, उस पूरे के पूरा जो एरिया है वो China के कंट्रोल में आ गया।
साथ ही के अंदर आपको मैंने अभी बताया कि अर्थव्यवस्था कंबोडिया की चौपट हो रही है क्योंकि चाइना टेक्सटाइल्स के ऊपर कब्जा कर चुका है और टूरिज्म वहाँ पर सिहानुक विल के अंदर जिस प्रकार की एक्टिविटीज चल रही हैं चाइना की, उसके हिसाब से बहुत डाउन हो रहा है। केवल अब यह समय की बात है कि कंबोडिया धीरे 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 चाइना के ऊपर इतना डिपेंडेंट हो जाएगा कि एक समय आएगा वो कहेगा कि हम चाइना का हिस्सा ही बनने को तैयार हैं। और उस समय चाइना से निकलने वाली जो नदी है कंबोडिया तक आ रही है, उसके बीच के अंदर जितने भी डैम हैं वो सारे के सारे चाइना अपने आँखों की किरकिरी घोषित कर देगा और आसपास के देशों के ऊपर भी एक्शन करने का उनके पास मुद्दा मिल जाएगा। जो काम चीन कंबोडिया के ऊपर कर रहा है वही का वही काम पाकिस्तान के कान भर भर के भी चीन कहता जा रहा है कि तुम्हारे साथ में भी ये काम कल को हो सकता है कि इंडिया बहुत सारे डैम बना ले। पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था का छठा हिस्सा उन नदियों के पानी के ऊपर डिपेंड करता है जो इंडिया से निकलकर वहाँ तक जाती है और जिनका ओरिजिन कश्मीर के अंदर है। इसीलिए पाकिस्तान हमेशा कश्मीर कश्मीर लेकर रोता रहता है और उनको लगता है कि जिस प्रकार से चाइना ने कंबोडिया के साथ किया, कहीं ये हमारे साथ में इंडिया ना कर दे। ऐसी घटना को रोकने के लिए पाकिस्तान दूसरे तरीके भी इस्तेमाल कर सकता था, दोस्ती इतनी मजबूत करता कि ये वाली बात ही कभी नहीं आती। मगर पाकिस्तान ने क्या किया, उसने टेररिज्म बढ़ाया। अब पाकिस्तान जैसा देश भारत जैसे शक्तिशाली देश को आँखें दिखाए कि हमारे मिलिटेंट्स की वजह से हम ये कश्मीर ले लेंगे, ये इस चीज की पॉसिबिलिटी विश्व के अंदर किसी को नहीं लगती, पाकिस्तान वालों को खुद को भी नहीं लगती। तो जिस प्रकार की गलती कंबोडिया ने चीन के साथ में रिलेशन बढ़ा के की, उस प्रकार की ही गलती चाइना के साथ में पाकिस्तान कर चुका है one belt one road initiative का हिस्सा बनकर। और उसके अंदर भारत के ऊपर दबाव बनाने के लिए पीओके का हिस्सा भी चीन को उसने दे दिया कि हम दोनों मिलकर इसको दबाएँगे। मगर कई सारी चीजें इस समय ऐसी हो रही हैं जो पहले कभी हुई नहीं। चाइना ने South China Sea के ऊपर जिस प्रकार से कब्जा करने के लिए हाल ही के अंदर बहुत सारे आइलैंड्स को अपने कब्जे के अंदर लिया है, उसका साफ तौर पर यह है कि हम इंडिया को मैन्युफैक्चरिंग हब नहीं बनने देंगे। वहीं पर इंडिया ने भी यह साध लिया है कि अब किसी भी प्रकार की लीनियंसी, किसी भी प्रकार की रियायत अब किसी को नहीं मिलेगी। और उसी के चलते इस समय इंडिया का जो सबसे पहला काम है वो ये है कि पीओके अब खाली कर दो और ये अपनी वन बेल्ट वन रोड यहाँ से निकाल के कहीं और ले जाओ। समय के साथ में चीन तो पाकिस्तान के साथ वो हालत करने वाला ही है जो उसने कंबोडिया के साथ में किया है, क्योंकि वहाँ पर भी इतना इन्वेस्टमेंट कर दिया है जिसको वापस चुका पाना पाकिस्तान के बस की बात नहीं है। और धीरे धीरे कई सारे जो संयंत्र हैं, कई सारे इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो चीन अपने कब्जे में लेता जाएगा। मगर इन सब के बीच में जहाँ पर पाकिस्तान का जो नुकसान है वो चाइना करेगा, वो तो करेगा ही करेगा, मगर इंडिया अपना नुकसान होते नहीं देख सकता। और एक तरीके से पीओके को खाली करवाकर और चीन के पाकिस्तान के खिलाफ जो एजेंडा है उनको कंट्रोल करने का काम अगर भारत कर रहा है तो पाकिस्तान को इसके धन्यवाद ही देना चाहिए इंडिया को। हो सकता है कि यह बिल्कुल आखिरी समय है, आखिरी चेतावनी है पाकिस्तान के लिए कि वो समझ जाए, क्योंकि इसके बाद में कुछ भी पीछे जाना पॉसिबल नहीं रहेगा। और South China Sea के ऊपर जिस प्रकार से चाइना कब्जा करके इंडिया के trade route को पहले से ही नेस्तानाबूद करना चाह रही है ताकि वो मैन्युफैक्चरिंग हब ना बन पाए, ये काम भी चाइना का अब होता दिख नहीं रहा है। जिस प्रकार से पूरा का पूरा विश्व चाइना के खिलाफ इकट्ठा होकर उनसे जवाब मांग रहा है। जवाब इसका कि कोरोना वायरस आखिर वहाँ से फैला कैसे? जवाब इसका कि हमारे यहाँ पूरा लॉकडाउन होने के बाद में भी संक्रमण कैसे फैल रहा है और तुम्हारे केवल एक शहर को लॉकडाउन करके तुमने संक्रमण रोका कैसे? और जवाब इसका कि तुम्हारे यहाँ पर एक आदमी संक्रमित हुआ है तो हमारे यहाँ पचास कैसे हो रहे हैं? नए जमाने के तौर तरीके China अगर ठेकेदार बन के बैठ जाए कि सारे के सारे काम मैं करूँगा तो सामने वालों के अंदर भी दिमाग भी है और कार्य करने की क्षमता भी है और डिसीज़न लेने की क्षमता भी है। आने वाले समय में China किस प्रकार से छोटे मोटे देशों की अर्थव्यवस्थाओं को अपने कब्जे में ले रहा है और पाकिस्तान की तो करीब करीब उसने ले ही ली है, इसके बारे में नज़र डालेंगे। आप जुड़े रहिए मेरे साथ और इस पर भी नज़र रखिए कि इस समय india के अंदर हर पॉलिटिकल पार्टी अपने मतभेद भूलकर एक ही डायरेक्शन के अंदर काम क्यों कर रही है, क्योंकि india को इस समय एकजुट होकर रहने की बहुत ज़रूरत है। हमारे सामने जो खतरा है वो कोरोना से भी बड़ा खतरा है। आने वाले समय के अंदर हमारी एकजुटता ही उस खतरे से हमें निजात दिला पाएगी और जल शक्ति और व्यापार शक्ति ही हमारी असली ताकत बनकर उभरेगी। धन्यवाद। जय हिंद।